नई रेल लाइन की घोषणा की गई थी मानी मंत्री जी गणी लैलु जी के समय और आज तक उसकी गोषणा पर कभी शर्वे भी नहीं हुआ आप जह समझों आप कि गोषणा है ओद नहीं हुदे थी कुस नहीं होता था अदेजी बिभाग नहीं बदल गया है भारत सरकार की जिम्मेदारी है अरे दस साल का हिसाब देदो अरे दस साल का हिसाब देदो अरे मेरे पास समय काम है उसका दूर्पियों ना करो धन्यवाद अदर जी, हलागि हमारी पार्टी का समय नहीं था, बावजुद इससे आपने समय दिया, रेल वजट में बोलने के लिए, उसके लिए मैं आपका बहुत हर्दे से धन्यवाद जी, बहुत सारे साथियों ने बड़ी जिम्मेदारी की बात कई, जनरल बोगी आप में बहुत एतियासिक छेतर है, अलामा सिवली नुवानी, कैफी आजमी, आयुद्या परसाद हरियोत से लेके, तमाम जो हमारे एक से एक महान लोगों की सरजमी रही है, अदर जी, आजमगड छेतर, अलग अलग बेवित्ताओं से बहरा हुआ है, आजमगड के लोगो को जहां रोजगार के लिए मुंबई जाना पड़ता है, वहीं सिच्छात लिए आजमगड के लोगों को इलहाबाद और प्रियाग्रास की जरूत पड़ती है, पर देश की राजधानी लखनो हुए, देश की राजधानी दिल्ली है, इसलिए मैं अपनी और से अपने छेत जाएक थी उस रेल को हर दिन के लिए सुरू किया जाए, बलकि साथी साथ आजमगड से लखनो, आजमगड से लहाबाद, जहां पे इंटर सिटी से डेली लोग आगावन कर सकें, आजा सकें, उसके लिए इस टेन को भी सुरू कराने की करपा करें, साथी साथ अधाद जी आजमगड से दिल्ली जाने का केवल एक मात्र जरिया, कैफिया ट्रेन है, और कैफिया ट्रेन के में बैठने का टाइम तो सुनिश्चित है, लेकिन कब पहुचेंगे इस बात की कोई भी मिदारी और गारेंटी नहीं है, इसे मंत्री जी मैं आपसे अनोत करूँगा, कि नई रेल लाइन, नई रेल वे, रेल ट्रेन सुरू करने की करपा करें, मैंने जनरल बड़ेट की चर्चा में भी जिक्र किया था, आजमगड से, बनारा से, बायां आजमगड गोरखपुर तक, नई रेल लाइन का बड़ा डोड परचार किया गया अद्ध जी, हमसे पूर रुसानसर्थ ने बहुत परचार किया कि हमने सेंक्सें करा दिया है, लेकिन उस पर अभी एक भी रुपए की बजट ना सुईक्रत है, ना उस योजना का सुईक्रत है, सर्वेज जरूर हुआ है, डी पियार जरूर बनी है, लेकिन उसकी सुईक्रती मंतिजी और फंड है मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसको जरूर ध्यान देंगे साथी साथ अध्यजी आजम गड़ में जहाना गंसे सठ्याओं के बीच रेलवे ओवर बीज न होने की वज़े से घंटों जाम लगता है इसी तरह से दो जगे औरें कुटवा मजगवा बाली पूर से रानी की सर है डगमा कोटवा रेलवे एक पर अंडर पास की बहुत जरूरत है अध्यजी एक मड़ा लेंगे मैं बड़ा सोबाग साली हूं अध्यजी कि उत्तरपदेश की तीन बिमिन लोकसमाओं का मैंने प्रदिन्दू करने का मुझे मौका मिला और वो तीनों ही छेत्र सद्दे न मंतरी थे उस समय एक योजना की घोष्णा की गई ती सिसक्दन में वो गोष्णा थी मैंन पुरी से एटा कासगंज होते हुए बदाईयू-बदाईयू से संबल होती गदरोला तक नई रेल लाइन की घोष्णा की गई थी मानी मंतरी जी मानी लालू जी के समय और आज तक उसकी गोश्णा पर कभी सर्वे भी नहीं हुआ इसे मेरा रोध है वो पुरानी योज़दा है उसके बाद दस साल से यह भी है ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है दस साल से यह भी बैठे हैं क्योंकि हमारी पार्टी के पास समय कम है इसलिए हम उसको ज्यादा लंबा नहीं कहेंगे दूसरा मेनपुरी से अगले मंत्री की जिम्मेदारी बने की अगले मंत्री की जिम्मेदारी बनेगी अरे दस साल का हिसाब देदो अरे दस साल का हिसाब देदो अरे मेरे पास समय काम है उसका दूर्पियों ना करो अजय जी मेंपुरी से दिल्ली के लिए मेंपुरी से लखनू के लिए बदाईू से लखनू के लिए बदाईू से दिल्ली के लिए इस रेल लाइनों की सक्त रेलवे ट्रेनों की सक्त जरूरत है मानी मंत्री जी पांच में नमबर की आपकी किनोमी आ गई आपके पूर्व जो हमारे सदस हैं निसिकान जी आपके हिसाब से तो सब कुछ बदल गया रेल में अरे कुछ तो दे दो कि केवल उधर के लिए सब कुछ है केवल सब कुछ उधर के लिए है तो सबका साथ सबका विकास का नारा बंद करो और अगर नारा देना है नारे को सच बनाना है प्रदान मंत्री जी की बात को सभी सावित करना है तो मानी मंत्री जी ये जो मांगे हमने रखी है आजमगड लोगस्वा के लिए रखी मेंपरी के लिए रखी और शीद देना बंद कर दो और ये कह दोगे कि आप विपच्छमियों आपका नहीं करेंगे उस दिन हम अपने छेत के लोगों को संतुस्ट भी कर लेंगे मानिया ध्यक्षी कि आपने मुझे रेल बजट पर बोलने का मौका दिया मैं मानिया प्रधान मंत्री जी और मानिया रेल मंत्री जी को बहुत बहुत लाइट जै बीच में छूट गया धन्यवाद अद्यजी मैं कहता हूँ कि जो मांगे की है तीनों ही छेत्रों की उत्तर प्रधेश की जनता की उसको मानिय मंत्री जी पार्टी से उपर उठकर सब के साथ और विकास के लिए पूरा कर दें आपकी बहुत-बहुत महरवानी होगी नहीं तो ये नारा बंद करो